जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डालेंगे नजर Poco C3 पे और मैं आपको बताऊंगा कि क्या ये फोन एक बहुत ही बढ़िया फोन है सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का, क्या है इसमें प्रोज, क्या कहाँ इसमें कमियां रह गई हैं, सबके ऊपर नजर डालेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम टेक की बात Guiding Tech यानी GT Hindi के साथ। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे स्टार्ट करते हैं हम डिजाइन से। एंड डिजाइन में यहाँ पे आपको पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक बैक मिलता है एंड वो दोस्तों दो डिफरेंट फिनिशेस में आते हैं। तो जो टॉप पार्ट है वहां पे आपको एकदम बढ़िया सा स्मूथ फिनिश मिलेगा एंड जो नीचे वाला पार्ट है बैक पैनल पे, वहां पे आपको थोड़ा सा जो डिफरेंट टेक्सचर्ड फिनिश है वो देखने को मिल जाएगा। तो देखने में दोस्तों फोन काफी बढ़िया है। एंड यहाँ पे आपको जो कैमरा मॉड्यूल है वो भी एक बड़ा सा ब्लैक के अंदर जो तीन लेंसेज और एक जो फ्लैश है वो मिल जाएगा। तो कैमरा के बारे में दोस्तों हम बाद में बात करेंगे। इसमें दोस्तों आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है। बैटरी को नज़र डालते हुए ये फ़ोन हल्का है, इसका जो फॉर्म फैक्टर है वो भी इतना ज़्यादा बुरा नहीं है and day to day usage में आपको तकलीफ नहीं आने वाली है। अब यहाँ पे दोस्तों दो कमी जो है मुझे नज़र आई। सबसे पहले तो आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं मिलता है एंड इस पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट में फिंगरप्रिंट स्कैनर एक अच्छा एडेड एडवांटेज होता। दूसरी चीज़ है दोस्तों यहाँ पे माइक्रो यूएसबी है, not a big deal because चलो इस पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट में माइक्रो यूएसबी काम करता है बिकॉज आपको बॉक्स के अंदर माइक्रो यूएसबी का केबल एंड आपको चार्जर भी मिल जाता है। ऐसा नहीं है कि आपको केबल अलग से खरीदना पड़ रहा है, तो that is not a big deal. But हाँ, वो जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वहां पे uh, थोड़ा मतलब वो एक फिंगरप्रिंट सेंसर देना चाहिए था बिकॉज इसमें आपको फेस अनलॉक तो मिलता है, लेकिन जो मीडियाटेक का जी थर्टी फाइव का प्रोसेसर है वहां पे कभी-कभी क्या होता है कि फेस अनलॉक इतना ज़्यादा रिस्पॉन्सिव नहीं होता है एंड थोड़ा सा डिलेड होता है। तो जो एक हार्डवेयर फिंगरप्रिंट सेंसर है एक अच्छा एडेड एडवांटेज होता है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे जो ओवरऑल डिज़ाइन है आपको माइक्रो एसडी कार्ड का स्लॉट मिल जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके अलावा आपको यहाँ पे पैंडा ग्लास का स्क्रीन प्रोटेक्शन मिलता है। अब वो पैंडा हो या गोरिल्ला, आपको यहाँ पे केस या कवर चढ़ा के रखना है, ये एकदम बात तय रख लो। एंड उसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे टेम्पर्ड ग्लास भी चढ़ाना है बिकॉज फोन अगर गिरेगा तो टूटेगा एंड अच्छे खासे अगर हाइट से गिरेगा तो। अब देखो फोन हम खरीदते हैं कि भाई लंबे समय तक के लिए चले, तो ऐसे में बैक पैनल पे स्क्रैचेस वगैरह आ ही जाएंगे बिकॉज यहाँ पे आपको प्लास्टिक बैक मिलता है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों स्क्रीन के बारे में। तो स्क्रीन यहाँ पे आपको एच डी प्लस रेजोल्यूशन में मिल जाएगी, वाइड वाइन एल थ्री का सपोर्ट के साथ आता है एंड इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज के हिसाब से ये स्क्रीन ठीक है। अब यहाँ पे आपको जो इंडोर विजिबिलिटी है अच्छी मिल जाती है, वहाँ पे जो कलर्स भी है काफ़ी ठीक है एंड सनलाइट लेजिबिलिटी अगर आप एकदम हार्श सन पे अगर नज़र डालें तो वहाँ पे इतनी ज़्यादा बढ़िया नहीं आएगी। लेकिन हाँ एवरेज आउटडोर यूसेज भी आप यहाँ पे कर सकते हैं तो उसमें प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट दोस्तों, आप इसमें यूट्यूब वगैरह देख सकते हैं 720p में आप ऑनलाइन कंटेंट भी देख पाएँगे जो आपके 540p में चलेगा। तो overall day to day usage के हिसाब से स्क्रीन बड़ी है एंड उसमें दोस्तों चूंकि एच डी प्लस रेजोल्यूशन आता है तो मेरे को लगा था कि शायद पिक्सलेशन या इतने ज़्यादा क्रिस्प क्वालिटी ना मिले, लेकिन प्राइस को मद्देनजर रखते हुए यहाँ पे जो आपको व्यूइंग की क्वालिटी है, जो डिस्प्ले की क्वालिटी है, अच्छी मिलती है। इसके अलावा दोस्तों जो साउंड आउटपुट है वो भी लाउड है एंड अगर आप वीडियोस देख रहे हैं या फिर समझ लो कोई सीजन वीजन देख रहे हैं बिना हेडफोन्स के, तब भी आप यहाँ पे देख पाएंगे। अब नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं कैमरा के बारे में। एंड कैमरा का यहाँ पे क्या है कि आपको 13 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा मिलता है, उसके साथ साथ आपको 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा एंड 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा मिलता है। तो मैंने ये बात भी आ, कही थी और ये बात मैं कहना भी चाहूँगा कि जो 2 मेगापिक्सल का चलो डेप्थ कैमरा आपने दे दिया, बिकॉज प्रोसेसर इतना ज़्यादा एडवांस है नहीं कि वो एज डिटेक्शन भी कर ले और फोटो प्रोसेस भी कर ले, तो आप वो हार्डवेयर साइड से मदद ले रहे हैं, ठीक है। लेकिन जो मैक्रो कैमरा है, अगर उसकी जगह यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर होता कि भाई सिर्फ दो कैमरा दे दो एंड फिंगरप्रिंट स्कैनर दे दो, तो मेरे हिसाब से ये एवरीडे यूसेज के लिए ज़्यादा बेटर होता है। बिकॉज इस पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट में अगर कोई भी इस फोन को खरीद रहा है तो वो मैक्रो कैमरा के लिए नहीं खरीदेगा, वो इसलिए खरीदेगा कि भाई इसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर है एंड मेरा day to day usage का काम हो जाएगा। बिकॉज देखो जो स्टार्ट कर रहा है, जो पढ़ाई लिखाई एकदम स्टार्ट कर रहा है या फिर जिसका बजट इतना नहीं है, वो मैक्रो फोटोग्राफी के लिए नहीं ले रहा है। अगर उसको लेना ही होगा तो वन प्लस एट टी लेगा, और वहां पे भी दोस्तों मैक्रो कैमरा किसी काम का नहीं है, लिटरली किसी काम का नहीं है। वन प्लस सेवन टी का लास्ट कैमरा था मैक्रो जो मुझे अच्छा लगा था। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे अगर मैं फोटोज के बारे में बात करूं तो काफी एवरेज है एंड वैसी फोटोज आएंगी जो आप एक आठ हजार रुपए के मोबाइल से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो जो कलर्स है थोड़े बहुत वॉश्ड आउट है। इसके अलावा आपको एवरेज यहाँ पे जो क्लैरिटी है वो देखने को मिलेगी। डायनेमिक रेंज कभी-कभी बहुत बढ़िया होता है अगर काफ़ी ample amount of light and colours हैं, बट एकदम हार्श सनलाइट के सामने या फिर अगर लो लाइट हो तो वहाँ पे डायनेमिक रेंज इतना बढ़िया नहीं रहता। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे अगर मैं सेल्फीज की बात करूं तो वहाँ पे एज डिटेक्शन थोड़ा सा ऑन पॉइंट नहीं था। अच्छा हाँ, एज डिटेक्शन से याद आया कि जो रियर कैमरा का एज डिटेक्शन है वो एक एडिशनल डेप्थ सेंसिंग कैमरा के होते हुए भी इतना ऑन पॉइंट नहीं है एंड वहाँ पे भी दोस्तों हिट या मिस का है, तो ऐसा नहीं है कि अगर हार्डवेयर एक्स्ट्रा लगा दिया तो वहाँ पे परफॉर्मेंस इतनी अच्छी देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल वीडियोस भी ठीक है, ऑन एन एवरेज ही बोलूंगा। तो इस कैमरे को आप डे टू डे यूसेज के लिए यूज कर सकते हैं and for the particular price point it is okay. अब इसका दोस्तों अगर परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो Helio G35 का आपको यहाँ पे प्रोसेसर देखने को मिलता है एंड उसके साथ आपको ई एम एम सी की जो स्टोरेज है वो देखने को मिल जाएगी। तो डे टू डे यूसेज के हिसाब से अगर आप तीन चार ऐप रन कर रहे हो तब तक ठीक है, हैवी इंटेंसिव टास्क ये नहीं कर सकता। एंड uh, इसके अलावा आप यहाँ पे गेम्स वगैरह इंस्टॉल कर सकते हो। कॉल ऑफ ड्यूटी दोस्तों आप यहाँ पे आप लोएस्ट सेटिंग्स में थोड़े हाई फ्रेम रेट्स में खेल सकते हो। अगर आप uh, अच्छे खिलाड़ी हो, अगर आप प्लेयर्स अच्छे हो तो वहाँ पे आपका गेम भी अच्छा होगा। एंड ओवरऑल इतना For the particular price point आपको यहाँ पे अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। लेकिन हाँ, अब देखो मैं इस पर्टिकुलर फोन को Redmi Note 9 Pro and Poco X3 से कंपेयर नहीं कर सकता हूँ, राइट, बिकॉज प्राइस में जमीन आसमान का फर्क है, डबल द प्राइस है वो सारे फोन। तो इस पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट में जिस तरीके का आ, आपको आउटपुट चाहिए, जिस तरीके का आप आउटपुट एक्सपेक्ट करते हैं, जिस तरीके का आउटपुट हम एक्सपेक्ट करते हैं, वो दोस्तों हमको यहाँ पे मिल रहा है। ऑफ कोर्स अगर बहुत ज़्यादा देर तक के लिए अगर आप कुछ कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा रिसोर्स इंटेंसिव टास्क है, तो वो दोस्तों यहाँ पे लैग होंगे, ये मान के चलिएगा। अब नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं बैटरी लाइफ के बारे में। एंड चलो बैटरी से पहले एक बार आ, मैं आपको नेटवर्क कॉल क्वालिटी रिसेप्शन इन सब के बारे में बताता हूँ। तो यहाँ पे आपको जो कॉल क्वालिटी है अच्छी मिल जाती है, नेटवर्क रिसेप्शन भी काफ़ी बढ़िया है, आ, उन सब में दिक्कत नहीं आएगी। आ, जो दोस्तों दिक्कत मुझे लगी वो मुझे बस फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट अनलॉक में लगी। एंड वहाँ पे जैसा मैंने बताया एक फिंगरप्रिंट अनलॉक ज़्यादा बेटर एडेड एडवांटेज होता। अब बैटरी की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको 5000 मिली एम्पेयर की बैटरी मिलती है एंड उसी के साथ 5 वोल्ट 2 एम्पेयर का चार्जर मिलता है, जो कि एक अच्छा कॉम्बो है। एंड यहाँ पे I am not sure कि शायद इससे ज़्यादा वोल्टेज का सपोर्ट होगा भी नहीं, तो आपको यहाँ पे बैटरी चार्ज करने में दो ढाई घंटे आराम से लगेंगे। एंड उसके बाद जो बैटरी है दोस्तों एक दिन से ऊपर तो चलेगी चलेगी, बिकॉज यहाँ पे आपका जो प्रोसेसर है इतना ज़्यादा हैवी नहीं है। स्क्रीन पे दोस्तों यहाँ पे एच डी प्लस है एंड पाँच हज़ार एम एच की बैटरी काफ़ी बड़ी है। तो यहाँ पे सब कुछ सही लगा मुझे इस फोन में, बिकॉज ये एक बजट फोन है। अब ओएस के बारे में बात करें तो वो दोस्तों थोड़ा सा डाइसी है एंड ओएस में आपको यहाँ पे एंड्रॉइड 10 मिलता है, एड्स है नहीं पोको में, आ, लेकिन जो नोटिफिकेशंस हैं, जो फालतू के ब्लोटवेयर्स हैं, वो दोस्तों इस फोन में रहेंगे। वो जब तक MIUI जब तक क्लीन ओएस नहीं बनेगा तब तक रहेंगे रहेंगे। अब देखो फन टच ओएस भी इस बार बहुत अच्छा काम किया है, फन टच ओएस 11, एंड वहां पे भी आपको एक अच्छा क्लीन यूआई देखने को मिलता है। तो I am sure अगर Xiaomi करना चाहे, अगर सॉरी पोको करना चाहे तो कर सकती है एंड उन्हें करना चाहिए, उन्हें अपना एक नया अलग सा ओएस बनाना चाहिए जो कि उनके फोन्स के लिए बना हो, जो कि MIUI ना हो, जो कि पोको यूआई हो। उसमें बार बार आपको नहीं बताना है कि एड्स नहीं है, हमने एड्स डाले नहीं, आपको नोटिफिकेशन वगैरह सब कुछ क्लीन करना है। So I really want Poco to come up with a new UI, that's it. अब फोन के बारे में दोस्तों मैंने आपको बता ही दिया, थोड़ी बहुत कमियां हैं जैसे कि फिंगरप्रिंट सेंसर, मैक्रो कैमरा दोनों को स्वैप कर सकते थे, लेकिन उसके अलावा दोस्तों ये एक अच्छा फोन है एंड आप अगर चाहें तो उसको एक से डेढ़ साल तक के लिए या फिर दो साल तक के लिए अगर इसमें केस या कवर चढ़ाएं तो चला सकते हैं। तो ये था दोस्तों हमारा फुल ऑन रिव्यू। पसंद आया तो प्लीज एक थम्स अप जरूर दीजिएगा। हमारे चैनल GT Hindi को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो बस आज के वीडियो के लिए इतना, अपने अगले वीडियो में आप सभी से मिलने की आशा रखते हुए गुड बाय।